वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the Art Of Living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ का नौवां सीजन हम शुरू करने जा रहे हैं। ये आने वाला नौवां सीजन भी बहुत ही दिलचस्प रहने वाला है। इस सीजन में हम देखेंगे सबसे पहले काकभूषणी और महर्षि वशिष्ठ जी के बीच का जो संवाद चल रहा था उसको आगे और देखेंगे, जिसमें काकभूषणी ने बहुत ही सुंदर रहस्य उजागर की है कि उनका यह जीवन इतना लंबा समय कैसे रहा। बहुत सुंदर कुछ प्राणायाम के बारे में भी बातें इस चर्चा में हम देखने वाले हैं। उसके बाद कैलाश पर्वत पर कुछ समय तक महर्षि वशिष्ठ जी ने शिव जी की आराधना की थी और उनको साक्षात शिव का प्रसाद प्राप्त हुआ, उनसे बहुत ही सुंदर कुछ ज्ञान प्राप्त हुआ। उसकी चर्चा भी आने वाले इस नाइन सीजन में हम देखने वाले हैं। उसके बाद और भी कुछ इंटरेस्टिंग कथाएं हम देखने वाले हैं, जिसमें एक काष्ठ के फल की कथा है जो ब्रह्म का प्रतीक है। फिर एक शिला की कहानी आएगी, एक पत्थर की कहानी आएगी जो, जो भी ब्रह्म के प्रतीकात्मक रूप से ही उसको बताया गया है। फिर आगे चलकर अर्जुन और कृष्ण के बीच में जो युद्ध भूमि पर संवाद होने वाला है वो भी यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा, जो संवाद महर्षि वशिष्ठ जी प्रभु रामचंद्र जी को बता रहे हैं। और फिर आखिर में ये उनको उपदेश दे रहे हैं कि जैसे अर्जुन ने आ, ये सारा ज्ञान अपने जीवन में उतार कर एक स्थिरता को प्राप्त करके अपना जीवन आगे व्यतीत किया और युद्ध लड़ा, उसी प्रकार हे राम तुम भी इस परम ज्ञान को अपने भीतर उतार कर उस बोध को अपना कर अपना जीवन व्यतीत करो। तो आने वाला यह नाइन सीजन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो जुड़े रहिए और देखते रहिए। जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।